दोस्तो स्वागत आप सबी का बिहार समाचार में दोस्तो चलिए बिहार के तमाम 15 बड़ी ख़वरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं तो फटाफट से आप सबी कमेंट बॉक्स में जरूर बताए कि आप बिहार के कीज जिले में रहते हैं साथ ही अपनी तरब से आप इस वीडियो के एक प्यारा लाई जरूर कर दे साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नेचे कमेंट मोक्स में जरूर पूछे आज की सबसे पहली कबर दिल्ली में चिराग ने दिखाया दम पांच जुलाई को हाजीपूर से सुरू करेंगे आसिरवाद यात्रा जिहां लोजपा एदग चिराग राम बिलास पासवान के जनम दिन पांच जुलाई से बिहार में आसिरवाद यात्रा सुरू करेंगे यात्रा की सिरुवात राम मिलास पासवान की कर्म भुमी और वर्तमान में पसुपती कुमार पारस के संसदिय चेत्रे हाजीपूल से होगी यात्रा राजिबर में डेड़ महिने तक चलेगी और पटना में पार्टी की नेशनल काउंसलिंग की बेटक के साथ खतम होगी डिल्ली में जपा की राष्टिया कारकरणी की बेटक के बाद चिरागने यह गोष्णdock की है इसके पले बेटक में कारकरणी ने 2 साल पहले चुने गए राष्टिया दग चिराग पासवान में आस्ता व्यक्त की है साथ ही एक प्रस्ता पारित कर पूर्वत केंद्रे मंत्र राम बिलास पासवान के पचास वर्सों के राष्ट हित में किये गए कारियों को देखती वे उन्हें भारत रत्र दिने की मांग प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदे से की गई है दूसरी तरब चिराग का दावा मजबूत 75 में से 50 सदस्यों का मिला साथ जिहां लोग जन सकती पार्टी में चल रहे सियासी टपड़क के बीच अगली बड़ी कबर कोरोना से मरने वालों की परिजनों को अब मुआवज़े पर संकट केंद्र सरकार ने 4 लाग देनी पर अस मरता जताई जिहां देश में कोरोना से हुई मोत के बाद मिर्तक के परिवार वालों को मुआवज़ा देने का मामला अब अटक सकता है मिर्तक के परिवार वालों को 4 लाग रुपए मुआवज़ा देने में केंद्र सरकार ने अस मरता जताई है सुप्रीम कोट में सरकार ने एक हलप नमा के जरिये बताया है कि अगर राज्यों को हर मिर्तक के लिए 4 लाख रूपय के बोगतान का निर्दिस दिया गया तो उनका पुरा खजाना ही खाली हो जाएगा दरसल राज्यों के पास इस्टेट डिजास्टर रिस्पोंस फंड यानि एसडी आरप के मुआवजे का बोगतान होता है ऐसे में अगर सभी मिर्तक के परिजनों को 4-4 लाख रूपय दे गए तो यह पंडी खतम हो जाएगा सुप्रिम कोड में केंदर सरकार ने जो हलप नमा दिया है उसके मुताबिक इस वित्यों वर्स में राज्यों को 22,184 करोड रूपय HDRIF फंड में दिये गए हैं इसका एक बड़ा हिस्सा कोरोना से निपटने के लिए खर्च किया जा रहा है सरकार ने बताया कि 1,75 लाख करोड का प्रधान मंत्री गरीब कल्यान पेकेज गोसित किया गया है इसमें गरीबों को मुप्त रासर और अइन तरह के मदद की जा रही है सुप्रिम कोड को केंदर सरकार ने बताया कि मौजदा वक्त में केंदर और राज्यों को राजसु का नुकसान हुआ है राजसु की प्राप्ती भी कम हो गई है ऐसे में कोरोना से लगबग 4 लाख मोतों के मामले में सभी को 4-4 लाख मुआवजा देना बहुत मुस्किल काम है अगली बाड़ी खबर कत्रे के निसान के पास पहुची बूड़ी गंदक नदी विभाग की ओर से अलड़ जाई जिया मांसुन की दस्तक के साथ तेज बारिश से बूड़ी गंदक नदी का जलेस्तर बढ़ रहा है इस कारण सहर से 60 सिकंदर पूर अखाडा गाट इलाक बूड़ी गंदक नदी के निचली हिस्से में पानी परवेश कर रहा है इससे करीब 500 जोपड़ी पर खत्रा मरनाने लगा है हालाकि बूड़ी गंदक अभी खत्रे के निसान से निचे बरही है लेकिन लगातार हो रही बारिश के कारण जल इसतर में बारिविर्दी हो रही लगातार हो रही बारिश के बाद बांध की सिती और जरजर होती जा रही है वह अगली बड़े कबर उत्तर बिहार के जीलों में बारिश से बार का विकराल पूर्वी चमपारन में तबाही 50,000 आबादी बार से परवाविदी है में बार के पानी का फैला उरुग गया है वालमिकी निगर बराज से भी गंड़क नदी में मात्र एक लाक उननीस जार क्यूसक पानी चोड़ा गया है पूर्वी चमपारन में बोड़ी गंड़क का पानी सुगोली बजरिया प्रकण में तबाही मचा रहा है इदर मदोबन सितामड़ी वा दरवंगा में बारिश से नदियों के जलिसर में मामुली विर्दी दर्ज की जा रही है तो वहीं मुझपरपूर के साहेब गंज वा पारों में बार के कारण लोगों को परिसानी बढ़ती जा रही है प्रसासन की ओर से कोई रहत समगरी उपलब नहीं अंचायतों के दो दर्जन से अधिक गाव में बार का पानी घुसा हुआ है इन गाव में करीब 14,000 आवादी बार की चपेड में है बड़े कबर बियार में मौसम विभाग ने वजरपात को लेकर जारी किया 24 घंटे का अलट कहा ग्रामेन इन इलाकों में बारिस के दोरान लोग घरों से ना निकले जिहां बिहार में भले एक कोरोना का कहर अब नहीं के बराबर हो गया है लेकिन मौसम का कहर अब धेरे धेरे बढ़ रहा है इधार एक सब्ता से लगातार हो रही मानसुन की बारिस के बेच मौसम विभाग ने वजरपात को लेकर 24 घंटे का बारिस का अलट है मौसम विभाग ने अपनी चितावनी में कहा है कि राज के अन इस्तानों पर हलके से मैदम दर्ज की बारिस की समावना है वजरपात से सुबे के लोगों को आगक किया गया है कि सुरक्चा को लेकर वे पूरी तरह चोकस रहे अगले 24 घंटे में वजरपा बनाई योजना जिहां महिने में एक करोड लोगों का टिका करन अभियान एक जुलाई से सुरू होना है अभियान की सफलता और लच हासिल करने के लिए स्वास्त विभाग विस्तित्रकार योजना बना रहा है इसी कड़े में या तैह हुआ कि जिनके पास पहचान पत्र न में एक पत्र भी भेजा है जिसमें कहा गया है कि जिला टास्क फोर्स अपने जिले में 18 वर्स से अधिक आयू वर्ग के वैसे लोगों की पहचान करें जिनके पास कोई पहचान पत्र नहीं है इस कारी में आलप संक्यक कल्यान समाजिक नियाय और समाज कल्यान के चेत्र में काम करने वाले संस्ताओं से दत लेहने की सहलियत भी टास्क फर्स को दी गई है बड़े कबर प्रदेश से विदायक और कोरोना संक्रमन का बड़ा कदम 24 घंटे में मिले मात्र 294 नई संक्रमित मरीज बिहार के लिए बहुत बड़ी उपलब्दी की बात होगी कि अगर सब कुछ ठीक टाक रहा तो आने वाले 10 से 15 दिनों के भीतर राज में कोरोना कांत हो जाएगा या स्वास्त विवाग की ओर से जारिक करने वाला आकड़ा वता रहा है जिहार बिहार में पिछले 24 घंटे में 294 नई संक्रमित की पहचान हुई है जिसमें सबसे ज़्यादानी पटना में 48 नई संक्रमित मिले हैं इसके आलावा सुपोल में 11, सिवान में 3, सितामणी में 5, अरारिया में 17, दरबंगा में 19, बाका में 1, औरंगाबाद में 1, नलंदा में 1, जहनाबाद में 1, भागलपुर में 1, बेगुसराय में 6, मुझपरपुर में 11, बोजपुर में 4, गया में 2, गोपालगज में 15, ज बड़ी कबर आज मनाया जाएगा अंतराष्टे योग दिवस इस साल थेम योग फोर वेलनेस पीम मोदी आज करेंगे कायरकरम को सम्मोदित जिहाँ एकीस जोन यानि समुवार को पूरी दुनिया में अंतराष्टे योग दिवस मनाया जाएगा इस मोके पर देश में कई कायरकरम आयुजित किये जाएंगे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी विस योग दिवस के मोके पर समुवार की सुबह यानि आज साड़े छे ब जियास करने पर केंद्रित है बड़े कबर आज से खुलेगा पटना हाई कोड वेसी के जरिये होगी सुनवाई गर्मी की चुटी के करीब एक महने के बाद आज यानि सुमुवार से पटना हाई कोड में काम काज सुरू हो जाएगा हाला कि ओल्लाइन मायदम से सभी मामलों की सुनवाई होगी पटना हाई कोड कर विभीन पेट द्वारा साड़े दस बजे से लेकर चार बचकर 15 मिनिट तक विडियो कॉनफरेंशिंग के जरिये सुनवाई होगी कोड सिर्फ उन्हें मामलों की सुनवाई करेगे जिसे एफ हाइलिंग द्वारा दायर किया गया है रोजाना पचास अपरादिक एवं तीस सिविल मामलों की सिनुवाई होगी, एफ हाइलिंग के द्वारा सभी मामलों को दाखिल करने के लिए कोड फिस अनिवार कर दिया गया है, इसको लेकर ओनलाइन पोटल बने आ गया है, गोर तलबे के पटना हाई कोड पिछले 22 मैं से अब आज से सुरू होने जा रहा है, बिहार ओनलोक 3 में मौल से इसकोल खुलने की समावना पर विचार, यूपी सरकार के फैसले से बड़े उम्मीद, जिहार बिहार में कोरोना वारे संक्रमन अब कापी हद तक काबू में आ गया है, अस्पतालों में अब कोविड संक्रमन के गिने चुने मरीजी बचे हैं, इसे देखती वे सरकार ने पावंदियों में रियाद देने की सिरुवात पहले ही कर दी है, राज में अनलोक 2 की मियाद मंगलवार तक है, वदवार से आगे की नए गाडलान जारी होनी है, इसमें कई तरह की छूट देने के लिए सरकार क खोलने की इजाज़त दे दी है, विहार में भी सोमुआर या मंगलवार को मुख्यमंत्रे नितिस कुमार ने गाडलाइन का एलान कर सकते हैं, अगली बड़े खबर विहार के सरकारे स्कुल में आज से बटेगा खादान, अप्रादान अजदवक की मौजूदगी में अभि जिला सिक्चा पदादिकारे और मैयाई भोज्यान योजना के डिपियों को पत्र भेजा है, सिक्चा विवाग ने अपने आदेश में कहा है कि आज से एक साथ मार्च अप्रेल और मैं महिने का खायदान अभिवावकों की बीच वित्रित करें बड़े कबर सराब के खिलाब कारवाई में जिले से थाने तक देखा जाएगा फर्फरमेंस 15,000 लिटर सराब जब तो मिलेंगे 25 संग जिहां सराब बंदी कानून को लागू कराने में अब जिलो और थानो का पर्फरमेंस देखा जाएगा इसके लिए 100 अंकों का पेमाना किया गया है कुल साथ बिंदों पर की गए कारवाई के आधार पर अलग अलग नंबर दिये जाएंगे और जिलो की रेंकिंग तै होगी यहां काम हर महने होगा और इसकी समीचा की जाएगी मद नितेश इकाई ने इसके लिए फर्मूला तै करते हुए कारवाई शुरू कर चोटे जिलो के निउन्तम 200 और बड़े जिलो के लिए कम से कम 500 लिटर के जबती पर ही एक अंक मिलेंगे अगली बड़ी खबर सवाद दो महने बाद पाटना आजी आमेस में सुरू हुई ओपीडी सेवा जानिया रेजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया और सरजरी सुरू होने क जानकारी जिहां पाटना के आजी आमेस में सवाद दो महने बाद सनिवार से ओपीडी सेवा सुरू हो गई है ओपीडी सेवा सुरू होने के पहले ही दिन 78 मरीज इलाज के लिए पोचे अभी ओपीडी में सिमित संक्या में ओनलाइन रेजिस्ट्रेशन किया जा रहा है ओन किसी मरीज को एप सुरू करने में परसानी होती है तो वे अपने मोबाइल नमबर वो इमेल के साथ आइसमान काउंटर संक्या 17 पर जाकर या सपोर्ट at the rate mehtadatamatics.com पर मेल करके कर सकते हैं और अंकी बड़ी कबर अपने पीएब अकाउंट को अब कराना होगा अपडेट नमिनी का फोटो भी करना होगा अपलोड जाने अंतिम्ति थी जिहां प्राविट सेक्टर और सरकारी उपकर्मों में काम कर रहे सुबी के लगबग 5 लाग करमचारियों को 1 सितंबर तक अप अपने पीएब अकाउंट अपडेट कराना होगा उन्हें नमिनी का आधार नमबर भी पीएब अकाउंट से लिग कराना पड़ेगा साथ ही नमिनी का फोटो भी अपडेट करना होगा साथ ही आपको बता दे कि ए पीएबो की सभी सदेशों को अपने आधार नमबर 21 का theme क्या है इसका जबाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं